यह आपकी गलती है, इसे आप इंग्लिश में बोल सकते हैं it's your fault it's your fault. मुझे काम से छुट्टी चाहिए, चलो थोड़ा बाहर चलते हैं। इसको आप इंग्लिश में बोल सकते हैं I need a break from work, let's go out for a beat. मतलब थोड़ा बाहर चलते हैं फॉर अ बीट। मैं इस साल दिवाली के लिए बहुत उत्साहित हूँ। I am so excited for Diwali this year. इस साल मतलब दिस ईयर. नमस्कार नेहा, तुम कैसी हो? जब आपको ऐसा किसी से पूछना हो तो आप उसे इंग्लिश में कह सकते हैं hello Neha, how are you. Neha तो एक नाम है, आप कोई भी नाम कह सकते हैं। तो जवाब में आप बोल सकते हैं मैं अच्छी हूँ, तुम कैसी हो। उसे आप इंग्लिश में बोलेंगे I am great, how are you. तो आपको भी वो पूछना है हाउ आर यू. तुमसे मिलकर खुशी हुई, I am pleased to meet you. Pleased मतलब खुशी, तो I am pleased to meet you. मैं आपसे चार बजे मिलूँगी। I will see you at four o'clock. Four o'clock. मुझे विश्वास नहीं हो रहा कि हमें यहाँ आए चार साल हो चुका है। तो इसे आप इंग्लिश में कह सकते हैं I can't believe it's already been four years since we moved here. Since we moved here. क्या किसी ने मेरा फ़ोन देखा है? Has anyone seen my phone? Has anyone seen my phone? मेरा फ़ोन देखा है?